जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है नितेश कुमार। आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC arena में। दोस्तों, हमारा रीजनिंग का कोर्स ऑनगोइंग है जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आने वाले एग्जाम RRB NTPC, SSC और IB के लिए। तो अगर आप लोग रीजनिंग का कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करके रखिए SSC Arena को। और इस कोर्स के प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां जाकर के उसे देख सकते हैं। आज हम करने वाले हैं अल्फ़ाबेट्स, जो कि चैप्टर चार है। इसके पहले के चैप्टर्स भी आप प्लेलिस्ट में दिए गए डिस्क्रिप्शन प्लेलिस्ट का लिंक दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जा कर के देख सकते हैं। आज हम करने वाले हैं type four. First, second, third type करवा दिया गया है और ये आपको बता दिया गया था कि जब भी अल्फ़ाबेट्स की सीरीज़ आपको दिखाई देती है, ये वाला साइड लेफ्ट, ये वाला साइड राइट यानी दायां कहलाता है। अगर आपको लेफ्ट टू राइट जाना है तो इस तरफ जाना होगा, और अगर आपको राइट टू लेफ्ट यानी दाएं से बायां आना है तो इस तरफ आना होगा। चलिए, मैंने आपको पिछले video में बता दिया था, आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्रश्न को एक बार देखिए, लेकिन इस वाले क्वेश्चन को मैं आपको नहीं करवाता क्योंकि ये थोड़ा छोटा है। इससे पहले हम थोड़ा बड़े क्वेश्चन को देखते हैं जो थोड़ा डिफिकल्ट है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। और दोस्तों, आज के जो क्वेश्चंस हैं टॉपिक में बच्चों को बहुत दिक्कत होती है, तो प्लीज़ आप लोग उसे एंड तक समझने की कोशिश करिएगा और मैं काफ़ी अच्छे से समझाने की पूरी कोशिश करता हूँ। अगर समझ नहीं आएगा तो डिस्क्रिप्शन आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिख दीजिए, मैं आपको समझा दूंगा। प्रश्न पढ़ते हैं। शब्द एक्सकर्जन में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके प्रत्येक के बीच में उतने ही अक्षर हैं जितने कि उनके बीच अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं? ऑप्शन दो, कोई नहीं, एक या तीन से अधिक। एक बार आप भी प्रश्न को पढ़िए क्वेश्चन video पॉज करके। अब इसमें जो सबसे मेन चीज है आपको ध्यान रखना है, शब्द पहले तो एक्सकर्जन आपको लिख लेना है। अब आपको जो ध्यान देना है वो एक तो जोड़े जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। अब मैं आपको इसे एक्सप्लेन करता हूं। सबसे पहले तो मैं आपको एक बार एक्सकर्जन लिख के दिखा देता हूं। ये देखिए, E X C U R S I O N. इसमें करना क्या है, आपसे पूछा गया है कितने जोड़े। जैसे कि ये दो अक्षर मिलकर के आपका एक जोड़ा बनाता है। कितने जोड़े बनाए? एक जोड़े। ये दो अक्षर ने मिलकर के, क्योंकि जोड़े का मतलब ही होता है दो मिलकर।
तो ये एक जोड़ा बन गया। कैसा जोड़ा? ऐसा जोड़ा जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। कैसे? सी और ई एक ऐसा जोड़ा बन गया जिनके बीच अंग्रेजी वर्णमाला में एक अक्षर होते हैं और एक्सकर्जन में भी सिर्फ एक ही अक्षर लिखा हुआ है, जो डी के अलावा कोई जी डी भी हो सकता है या कोई भी हो सकता है। जोड़ा ऐसा बनना चाहिए जिनके बीच उतने ही अक्षर हों जितने कि उनके बीच अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। आई होप आपको समझ आया हो, नहीं आया तो एक बार फिर से बैक जा कर के फिर से देखिए। अब दूसरा जोड़ा देखते हैं। ये देखिए एस और यू, एस और यू ये दूसरा जोड़ा है जिनके बीच कितना अक्षर है? एक अक्षर, और अंग्रेजी वर्णमाला में भी इनके बीच एक ही अक्षर होता है। यहाँ पे टी लिखा है, यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, उस बात से मतलब नहीं है। मतलब इस बात से है कि एस और यू के बीच उतने ही अक्षर हैं जितने कि अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं, और वो है संख्या एक। यहाँ पे टी लिखा है, यहाँ पे टी भी हो सकता था, आर भी, कुछ भी हो सकता है, पर जोड़ा आपका एस और यू मिलकर के एक बना देता है। चलिए, उम्मीद है आप समझ में आया हो। अगला जोड़ा देखते हैं, ओ और आर। ओ और आर के बीच दो अक्षर है, ये एक ऐसा जोड़ा बन गया ओ और आर का जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने कि अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में आर और ओ के बीच कितने अक्षर हैं? दो। और यहाँ भी देखेंगे आर और ओ के बीच अक्षर है दो। तो आर और ओ एक ऐसा जोड़ा बन गया जिनके बीच उतने ही अक्षर दिया हुआ है वर्ड एक्सकर्जन में जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। ठीक है, एक और जोड़ा देखिए आर और एस। आर और एस के बीच कितने अक्षर हैं? एक भी नहीं। आप देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में और आर और एस के बीच कितने अक्षर हैं? एक भी नहीं। तो यहाँ पे जीरो अक्षर हैं अंग्रेजी वर्णमाला में और एक्सकर्जन में भी जीरो है, मतलब एस और आर एक जोड़ा बनता है जिनमें एक्सकर्जन के बीच उतने ही अक्षर लिखे हुए हैं जितने कि आपका अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। ठीक है, अब मैं आपको एक जोड़ा और दिखाता हूं। देखिए आर और एन, आर और एन के बीच कितने अक्षर लिखे हुए हैं? तीन। अब अंग्रेजी वर्णमाला में देखते हैं आर और एन के बीच कितने अक्षर लिखे हुए हैं? तीन। तो आर और एन भी एक ऐसा जोड़ा बन गया जिसमें शब्द एक्सकर्जन में उनके बीच उतने ही अक्षर, तीन अक्षर लिखे हुए हैं जो कि अंग्रेजी वर्णमाला में भी उनके बीच तीन ही अक्षर होते हैं। तो आपको ये समझ में आया होगा अब तक कि करना क्या है। अब हम देखते हैं करना कैसे है।
तो देखिए अभी आपसे पूछा गया था शब्द एक्सकर्जन के बीच कितने जोड़े हैं जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जो कि अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। क्या ढूंढना है ये आपको पता है, कैसे ढूंढना है अब हम वो देखते हैं। सबसे पहले अच्छा सबसे पहले क्या करेंगे, हम ई से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। E F G H I J K L M, कोई भी मैच नहीं किया। अगर मैच कर जाता तो इसका मतलब ये होता उनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने कि अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। अब एक्स से काउंट करेंगे, यहाँ पर समय लग रहा है दोस्तों, लेकिन एग्जाम में आपको ज़रा भी समय नहीं लगेगा, प्रैक्टिस कर लेंगे तो। अब एक्स से स्टार्ट करते हैं, एक्स वाई जेड, आगे तो कोई शब्द है ही नहीं। अब सी से देखेंगे, C D E F G H I, एक भी शब्द नहीं बना। अब हम यू से देखेंगे, यू वी, वी से बड़ा एक भी नहीं है इस तरफ, तो वैसे भी बन नहीं सकता। अब आर से देखते हैं, आर एस, देखिए एक मिल गया हमें। हमने पढ़ा आर एस, आर के बाद एस आता है, यहाँ पे भी हमको एस मिल गया, यानी आर और एस ऐसे जोड़े मिल गए जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं, यानी कोई अक्षर नहीं। ठीक है, तो हमारा एक जोड़ा बन गया आर और एस का। ठीक है, अब देखिए, अब दोबारा आर से पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है कि हम छोड़ देंगे, अभी आगे भी तो कोई जोड़ा बन सकता है, तो हम आर को फिर से पढ़ेंगे, R S T U V, कोई जोड़ा नहीं बना। अब एस से भी नहीं बनेगा, एस से बड़ा कोई है ही नहीं। आई के बाद जे, जे के बाद के नहीं बना, ओ के बाद पी आता है नहीं बना, एन के बाद कुछ लिखा नहीं है नहीं बना। तो जब हम इधर से पढ़ रहे थे तो हमारा एक जोड़ा हमें मिल गया। लेकिन दोस्तों यही काम खत्म नहीं होता, अब आपको इधर से भी पढ़ना होता है। कैसे देखिए, एन ओ मिल गया, देखिए एन और ओ एक जोड़ा हमको मिल गया। एन और ओ के बीच उतने ही अक्षर हैं जितने कि अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं, यानी एक भी नहीं। एन ओ जब हमने पढ़ लिया तो ऐसा नहीं है कि हमारा काम खत्म हो गया, हमें आगे भी चेक करना है, क्या पता आगे कोई बन रहा हो जोड़ा। एन ओ ये बन गया था, इसको हमने लिख लिया, N O P Q R, देखिए मिल गया हमें, एन और आर मिल गया ना हमें एक और जोड़ा, यानी एन से हमें दो जोड़े मिले, एन ओ एन आर। फिर पढ़ेंगे O P Q R S T U V, नहीं मिला। अब ओ से पढ़ते हैं, ओ पी क्यू आर मिल गया, ओ और आर। आप देखिए यहाँ पे ये एन आर था, ये ओ आर जोड़ा मिल गया हमें, है ना।
अब और देखेंगे, आर से बड़ा तो कोई इधर है नहीं तो मिल सकता है, आर एस टी यू नहीं है लेकिन। अब आगे देखिए, आई जे के एल एम एन नहीं मिला, एस टी यू एक और मिल गया हमें। देखिए एस के बाद टी, टी के बाद यू, यानी एस और यू, एस और यू हमें ऐसा जोड़ा मिल गया जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने कि अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। एक, एक ही अक्षर है आर, और यहाँ भी एस और यू के बीच एक ही अक्षर होता है टी। ठीक है, तो एक जोड़ा और मिल गया हमें। फिर पढ़ेंगे आगे, S T U V W X कोई नहीं है, आर के बाद देखते हैं एस टी यू वी नहीं है, यू के बाद देखते हैं वी डब्ल्यू एक्स, एक्स अगर यहाँ लिखा होता तो जोड़ा बन जाता है ना। सी के बाद डी ई, देखिए एक जोड़ा और बन, बन गया हमारा, कौन सा, सी और ई। सी और ई एक और ऐसा जोड़ा बन गया जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। तो टोटल हमें कितने जोड़े मिल गए, एक दो तीन चार पाँच छः। हमने यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छः जोड़े हमने पहले भी ढूंढे थे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों अब आपको ये काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए क्वेश्चन में ऑप्शन दिया था दो नहीं, कोई नहीं, नहीं एक नहीं, तीन से अधिक। अब इस, इस तरीके के क्वेश्चन में या तो एक ऑप्शन मतलब एक ही मिलेगा तो ऑप्शन एक लगा देंगे, या दो मिलेगा, या तीन मिलेगा, या चार मिलेगा, या पाँच मिलेगा। मैक्सिमम पाँच से ज़्यादा नहीं होते, वैसे चार से ज़्यादा भी वाले नहीं देगा। अगर चार से ज़्यादा बनने वाले देगा तो ऑप्शन में लिख देगा तीन से अधिक, चार से अधिक। सपोज करिए तीन से अधिक लिखा हुआ है और मैंने पहले ही चार, जब यहाँ पे छः ढूंढे हैं, जब मैंने चार ढूंढ लिए थे तो मुझे वहीं रोक देना था, मैं आगे क्यों करूँगा सॉल्व। तो इस तरीके से इनको सॉल्व किया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब हम इस क्वेश्चन पे वापस आते हैं। यदि शब्द BOXES में दो अक्षर ऐसे हैं जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं, तो बताएं उन दोनों अक्षरों में कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है। फिर कैसे करेंगे, अब हम पढ़ना शुरू करेंगे। B C D E F, एक जोड़ा मिल गया, देखिए बी और ई हमें मिल गया ना, बी और ई का जोड़ा, इनके बीच दो अक्षर है और अंग्रेजी वर्णमाला में भी दो ही होते हैं, सी और डी। तो इन्होंने पूछा है कि यदि शब्द BOXES में दो अक्षर ऐसे हैं जिनके बीच दो अक्षर मिल गया हमें, एक और दो, जिनके बीच उतने ही अंग्रेजी वर्णमाला अक्षर हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं, हमें इससे आगे नहीं ढूंढना। तो बताएं कि उन दो अक्षरों में से कौन सा अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला में पहले आता है। तो अगर आपने ए बी सी डी सीखा है तो आपको पता होगा पहले बी आता है या पहले ई आता है। तो जी बिल्कुल सही जवाब दिया आपने, पहले बी आता है। तो बच्चे क्या करते हैं, ऑप्शन बी लगा के आ जाएंगे। ये गलती बहुत होती है कि यहाँ बी है तो आंसर बी लगाने की बजाय ऑप्शन बी लगाया और चल दिए, ठीक है। फिर एग्जाम में आंसर की देख के कहते हैं यार क्या हो गया। तो ऐसा नहीं करना है, आपको ऑप्शन बी ढूंढना है जो कि आपको आंसर बी ढूंढना है जो कि ऑप्शन ए में है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। शब्द आइडल में ऐसे कितने अक्षर युग्म हैं जिनके बीच उतने ही अक्षर मौजूद हैं जितने की अंग्रेजी वर्णमाला में इनके बीच होते हैं। एक तो मैंने आपको दिखा दिया डी और ई, डी के बाद ई आता है ना, यहाँ भी वही लिखा है। एक तो मैंने ही ढूंढ के दे दिया आपको, बाकी आप ढूंढिए, खुद से करिए, ये आपका होमवर्क है। बाकी दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चंस इस video में हैं मैं वो सारे क्वेश्चंस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। Video के एंड में जब आप Video देख लेंगे, समझ जाएंगे, तो Video को पॉज करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और क्वेश्चंस को सॉल्व करें। और जिस नंबर का क्वेश्चन समझ में नहीं आता है आप मुझे उस क्वेश्चन का नंबर और एक आधा वर्ड इंपॉर्टेंट लिख के दे दें कमेंट बॉक्स में। सारा क्वेश्चन लिखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं आपको उसे सॉल्व करके बता दूंगा। चलिए अगला प्रश्न, शब्द लेआउट में अक्षरों के बीच ऐसे कितने युग्म हैं जिनके जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी वर्णमाला में उनके बीच होते हैं। अब आप यहाँ देखिए लिखा हुआ है आगे और पीछे दोनों दिशाओं में, यानी कि जो लेआउट्स है आपको एल साइड से भी काउंट करना है, एस साइड से भी काउंट करना है। और मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि दोनों साइड से काउंट करना होता है, चाहे ये लिख के दिया हो या ना दिया हो। ये तो मैंने आपको बताने के लिए, समझाने के लिए इसमें लिख दिया है। लेकिन अगर बाई चांस बोल दे कि एक ही साइड से काउंट करना है तो फिर आपको एक साइड से ही काउंट करना होगा। हालांकि ऐसा क्वेश्चंस आज तक बना नहीं है, जो कि बन सकता है, अच्छा क्वेश्चन बनेगा कि सिर्फ राइट साइड से चूज करिए या लेफ्ट साइड से काउंट करिए, लेकिन बना नहीं है ऐसा क्वेश्चन अभी तक। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। आप ऐसे करना स्टार्ट करेंगे, एल से पढ़िए, एल एम एन ओ। देखिए एम एन ओ एक ऐसा जोड़ा बन गया जिनके बीच उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। चेक करते हैं अंग्रेजी वर्णमाला में एल और ओ के बीच कितने अक्षर होते हैं। एल और ओ, इनके बीच दो अक्षर होते हैं, यहाँ भी दो ही हैं, यानी एक जोड़ा मिल गया। फिर एल से ही शुरू करना है, ऐसा नहीं है कि अब आप ए से शुरू कर दें या ओ तक छोड़ दें, नहीं, एल से ही शुरू करना है, हो सकता है आगे भी बन जाए। तो आप ऐसे काउंट करना काउंट करना कंटिन्यू रखिए। एल एम एन ओ एक बन गया, पी क्यू आर कोई भी नहीं मिला, मतलब एक ही बनेगा। अब ए से A B C D E F एक भी नहीं मिला। वाई से मिलने के चांस है नहीं क्योंकि वाई से बड़ा कोई है नहीं। ओ पी क्यू आर एक भी नहीं मिला, एस मिल रहा है पर आर तो नहीं मिला।
यू, यू के बाद वी, डब्लू, यहाँ भी नहीं मिला, टी से बड़ा है नहीं, एस से बड़ा है नहीं, तो मिलेगा नहीं। अब इधर से काउंट करेंगे एस टी, देखिए एक और मिल गया हमें एस और टी, दो, दो जोड़े मिल गए हमें। अब फिर से एस से काउंट करना स्टार्ट करते हैं, क्या पता आगे भी बन रहा हो। एस टी, ये वाला तो काउंट कर लिया, यू देखिए एक और बन गया हमारा, कौन सा, S T U, S T U. आगे, आगे भी काउंट करेंगे, यानी ये हमारा एक और जोड़ा बन गया, S T U V W X Y, एक भी नहीं बना। अब टी से करेंगे, टी यू, देखिए मिल गया हमें टी यू, एक और पेयर मिल गया। फिर आगे करेंगे continue, T U V W X Y, कोई भी नहीं बन रहा। फिर यू से तो बड़ा कोई है ही नहीं इस तरफ, अच्छा वाई है, वी, यू के बाद वी डब्ल्यू, तो डब्ल्यू तो है नहीं, ओ से बड़ा तो कोई है नहीं, वाई से बड़ा कोई है नहीं, ए से बड़ा कोई है नहीं, तो मिलने के चांसेस हैं नहीं। कितने जोड़े बने हमारे, एक ये टी यू भी था, एक दो तीन चार, चार जोड़े बने हमारे। तो अब हम बोल सकते हैं कि हमारे इस प्रश्न का आंसर है चार, यानी तीन से अधिक, है ना दोस्तों। तो इस तरीके से आपको इन क्वेश्चंस को करना होता है। उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। चलिए ये खुद से करिए, होमवर्क है आपका, काफ़ी इजी है। ये भी होमवर्क है आपका, मैंने यहाँ पे लिख के दे दिया है, आप चाहें तो video को यहीं पॉज करके सॉल्व करें, नहीं बनेगा तो वंडर्स लिख के रख दीजिएगा क्वेश्चन में, आ, कमेंट बॉक्स में वंडर्स लिखिए, क्वेश्चन नंबर लिखिए, मैं आपको सॉल्यूशन वहीं बता दूंगा। खैर ये भी होमवर्क है आपका, ये सारे मैंने आपको दो काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन करके समझाया है। अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया या फिर से प्रैक्टिस करनी है तो शब्द देखिए कॉरपोरेट, और यहाँ पे खुद से ही सॉल्व करना स्टार्ट करिए। कितने जोड़े बनेंगे मैंने आपको दिखा दिया है, चार जोड़े बन रहे हैं, एक दो तीन चार। कौन कौन से बन रहे हैं मैंने ये भी लिख दिया है काफ़ी अच्छे से। आप खुद से इसको सॉल्व करिए और बनाने की कोशिश करिए। दोस्तों ये एक उस video का थंबनेल है जो बिल्कुल रीजनिंग के कोर्स का पहला video है, जिसमें मैंने आपको अल्फ़ाबेट्स याद करवाए हैं कि कौन सा अल्फ़ाबेट्स कौन से नंबर पे आता है, और आपको ट्रिक के साथ ये भी याद करवाया है कि कौन से अल्फ़ाबेट्स के अपोजिट कौन सा Alphabet आता है। जैसे पी के पीछे के, पी के मूवी, जी टी रोड, जी के पीछे टी। ठीक है, तो आप इस video को भी देखिए, आपको बहुत बेनिफिट होगा और ये बहुत ज़रूरी video है अगर आप रीजनिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं, फिर चाहे वो सीजीएल हो, आईबी हो या एनटीपीसी हो। ठीक है, तो चलिए आज हम अलविदा करते हैं आज के video से। उम्मीद करता हूँ आपको video अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिए। video देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।